जम्मु कश्मीर में कश्मीरी पंडितों और आमनागरिकों की लगतार हो रही टार्गेट किलिंग्स के बीच सुरक्षावनों को दो बड़ी सफलता हाथ लगी हैं दरसल च्शाल से सुरक्षावनों की पकड़ से दूर हिजबुल मुजाहिद्दین केक आतंकवादी को सुरक्षावनों ने अरेस्ट किया है एक अधकारी ने बतायए कि हिजबुल का आतनकवादी जम्हु कश्मीर के किस्ते वाड़ जिले में सक्रिय था और फिर से जिले को आतनकवाद के आग में जोकने की साजिश रच रहा था आपको बता दें जम्म कश्मीर में आतंकवादियों पर लगाम कसने के लिए लगतार अभ्यान चलाय जा रहा है किस्तेवार जिले में जम्म कश्मीर पुलिस रास्टे राइफल और सी आर्पय भी लगतार अभ्यान चला रही है इसी अभ्यान के दौरान हिजबुल मुजाहिद्दीन के एक आतंकी गिरफतार किया गया है गिरफतार आतंकी नागसैनी तैसिल के राशगवारी का रहने वाला है जमकश्मीर के एक सुरक्षा अधकारी ने बताये कि गरफतारी हिजबूल मुजाहिदिन के लिए एक बड़ा जटका है कतित आतंकी जिले में आतंकी गतिविदियों को बढ़ाने के लिए एक बार फिर से सक्रिय था अधकारी ने कहा कि वो 2016 में आतंकवादी संगठन में शामिल हो गया था पकड़ा गया आतंकी युवाओं को गुमरा कर आतंक के रास्ते पर ले जाने के लिए टेर्रिस्ट गुरूप में उनकी भड़ती कराता था सुरक्षावलों का दावा है कि पकड़े गए हिजबुल आतंकी से कई बड़े टार्गेट का जवाब मिल सकेगा और तमाम नेटवर्ग को द्वस्त करने में काम्यावी हासिल होगी वहीं दूसरी ओर जमुकश्मीर के अनंतनाग में सुरक्षावलों को बड़ी सफलता मिली है जानकारी के अनसार पुलिस ने मुटबेड के दोरान एक खुकार आतंकी को मार गिराया है इस आतंकी का नाम निसार खांडे बताय जा रहा है आपको बता दें मुटबेड के दोरान तीन सैन एक और एक नागरिक भी घायल हुआ है मारे गए आतंकी के पास से सुरक्षावलों ने हत्यार और गोला बारुद बरामत किये है जानकारी के मताबिक सुरक्षावलों का ओपरेशन अभी भी जारी है दरसल सुरक्षावलों रातंकियों के बीच मुटबेड दक्षिल कश्मीर के अनंतनाग जिले के राशीपूरा इलाके में हुई है मारा गया आतंकी निसार खांडे हिजबूर मुजा हिद्दिन का बताय जा रहा है आतंकियों के छिपे होने की जानकारी मिलने के बाद सुरक्षावलों राके को घेल लिया था इसी दौरान आतंकी की तरफ से पहले फाइरिंग की गई और फिर सुरक्षावलों ने जवावी कारिवाई करते हुए एक आतंकी को धेर कर दिया अब देखना ये होगा कि बाकी के छुपे हुए आतंकियों को जवान जिन्दा पकड़ते हैं या फिर जहन्नुम का रास्ता दिखाते हैं जै हिंद जै भारत अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन दबाना ना भूलें अगर आप हमारी वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और लाइक करना ना भूलें